आम आदमी की पूरी जिंदगी देख लो और हम कुछ कर ही नहीं रहे। ऊपर ऊपर से लगेगा कि अभी हम पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, अब हम ब्याह कर रहे हैं, अब हम व्यापार कर रहे हैं, अब हम घर बना रहे हैं, अब हम तरक्की कर रहे हैं, अब हम बच्चे पाल पोस रहे हैं। ऊपर ऊपर से लगेगा ये सब कारोबार चल रहा है, भीतर ही भीतर वास्तव में बस एक काम चल रहा है लगातार, क्या? किसी तरीके से दुख से पीछा छुड़ाने की कोशिश। और दुख से पीछा छुड़ाने की कोशिश वैसी ही है कि जैसे कोई कुत्ता कोशिश कर रहा हो अपनी दुम को चाटने की, वो गोल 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 घूमता जाता है, दुम तक पहुंच ही नहीं पाता, क्योंकि वास्तव में वो जो मुंह है उसका वो दुम से भिन्न नहीं है, वो दुम से जुड़ा हुआ है, वो दुम का ही विस्तार है। या ऐसे कह लो कि कुत्ते की जो दुम है, जो पूंछ है, वो उसके मुंह का विस्तार है। दोनों ही तरीकों से कह सकते हो। कह सकते हो कि पूंछ आगे को बढ़ी तो क्या बन गई? मुंह, या उसकी जबान बन गई जो पूंछ चाटना चाहती है। या ऐसे भी कह सकते हो कि कुत्ते की जीभ ही थी जो पीछे को बढ़ी तो क्या बन गई? उसकी पूंछ बन गई। और द्वैत की यही बात है, दो चीजें होती हैं जो होती वास्तव में एक है, दिखाई अलग अलग दूर दूर पड़ती हैं। एक चीज दूसरी चीज से अपने आप को पृथक मान करके उसको नष्ट कर देना चाहती है। पूंछ में खुजली हो रही होगी और कुत्ता सोच रहा है जबान से पूंछ का काम कर लूंगा, ठीक नहीं कर पाएगा। ठीक इसी तरीके से दुख वो खुजली है, सुख जिसको मिटाना चाहता है। दुख हो गई कुत्ते की पूंछ में खुजली और सुख हो गई कुत्ते के मुंह में जबान, और कोशिश चल रही है कि काम हो जाए, और आदमी कुत्ते की तरह जीवन भर लट्टू की तरह नाचता रहता है। कभी देखना किसी कुत्ते को जो अपनी पूंछ पकड़ना चाह रहा हो, बिल्कुल गोल गोल घूमता है लट्टू की तरह एक ही जगह पर। ये आम आदमी का जीवन है, दुख से झूठी मुक्ति की अहर्निश कोशिश। अगर आपने दुख मिटाने की कोशिश की होती और वो कोशिश पूरे तरीके से विफल हो गई होती तो आपको दुख से मुक्ति मिल जाती, क्योंकि आपको आपकी कोशिश से मुक्ति मिल जाती। आप जान जाते कि ये मेरी कोशिश तो बिल्कुल ही नाकामयाब है, इस तरह की कोशिश आगे नहीं करूंगा, ये कोशिश विफल हो गई। लेकिन आपकी कोशिश पूरी तरह विफल नहीं होती। माया का यही काम है, माया आपको पूरी तरह विफल नहीं होने देती, वो बीच बीच में आपको सफलता देती रहती है। कितनी सफलता? बस इतनी सफलता कि आपके भीतर उत्साह बचा रहे।
आप प्रेरित, मोटिवेटेड अनुभव करते रहें। यह है माया का काम। वो अपने कैदियों को मरने नहीं देती, वो उन्हें कंकाल की तरह सुखा जरूर देती है, लेकिन इतना देती रहती है कि वो जीवित रहें। मरी गए तुम तो मजा क्या है। तो वो हम्म अपने गुलाम को मारती नहीं है, जिंदा रखती है, लंबी आयु देती है, खूब नचाती है। समझ आ रही बात? भाई गुलाम को इसलिए थोड़ी बनाता कि उसको दो दिन में मार दे। गुलाम किस लिए बनाया जाता है? कि इसको कम से कम राशन पानी दो, कम से कम दाना दो इसको, लेकिन इतना जरूर दे दो कि ये गुलामी करता रहे। ये माया का काम है। वो तुमको इतना सुख जरूर चटाती रहेगी कि तुम नाचते रहो कि अभी इतना मिला है तो थोड़ा तो और मिल ही जाएगा। और जब तुम बिल्कुल उत्साहहीन होने लग जाओगे, जब निराशा एकदम छाने लग जाएगी, तो तुम पाओगे कि थोड़ी सी सफलता या थोड़ा सा सुख तुमको परोस दिया गया है और तुम्हारे भीतर फिर से शक्ति का संचार हो गया। तुम बिल्कुल भूल गए कितनी लातें पड़ी थी, तुम बिल्कुल भूल गए कि तुमको कैसे धूल में रौंदा गया, लुटाया गया। तुम तत्काल खड़े हो जाओगे थोड़ा सा सुख लेकर के, धूल वूल झाड़ के, कहोगे और बताओ अब क्या करना है। ये आम आदमी का जीवन है। समझ में आ रही बात? अध्यात्म क्या कहता है? अध्यात्म कहता है बात समझ में आ गई, बस ये अंतर है। अध्यात्म का मतलब है बात समझ में आ गई, ये चल रहा है यहां पर खेल, ये सारा सिस्टम, पूरी व्यवस्था ही आ गई समझ में। एक बार ठगे गए, दो बार ठगे गए, वो तो चलो हमारे शारीरिक अस्तित्व का तकाजा था। एक बार दो बार मूर्ख बने, इसकी माफी है, क्योंकि शरीर ही ऐसा लेके आए हैं, मस्तिष्क ही ऐसा लेकर के आए हैं, जन्मजात रूप से मन ही ऐसा है कि उसको धोखा हो ही जाएगा। तो एक बार दो बार ठगे गए, इसकी माफी है, जीवन भर नहीं ठगे जाएंगे, ये बात अध्यात्म है। दो बार ठगे गए, आगे नहीं ठगे जाना, इस बात को कहते हैं अध्यात्म। और सांसारिकता क्या है?
खूब लात खाएंगे, हम्म और उत्साह से भर जाएंगे।